नमस्कार नियूस्वल इंडिया आप देख रहे हैं आपके साथ मैं हूँ सुनाली ठाकूर बुलेटिंगी शुरुआत करते हैं राजस्थान की अश्रोग गहलोज सरकार के चार साल पूरे होने पर जैपुर में 16 और 17 जन्वरी को चिंतन शिवर क्या जिन किया जाएगा इस शिवर में गहलोज सरकार के 4 साल के कामकाज बजट घोशनाओ और साथी कॉंगरिस की चुनावी घोशना पत्र के बिंदुआ पर चिंतन किया जाएगा इस चिंतन शिवर में लिए मंत्री और अफसरों की ग्रूप बनाए गये हैं यह अधिकारी सियम अशो कहलोल के उपस्तेदी में दो दिन तक बतादे की प्रेजेंटेशन करेंगे साथी बतादे की प्रेजेंटेशन देने के बाद इन सम्हों की ओर से दिये जाने वाले प्रेजेंटेशन से सामने आएगा कि किस मंत्री के नेत्वित में विभाग में कितना बेहतर कांग किया है वे बीजेपी की राश्ट्रिया कारे करनी की दो दिवसी बैठक 16 जन्वरी से शुरू हो जाएगी और साथ ही ये बैठक राजधानी स्थेत नई दिल्ली में आज से ही शुरू हो जाएगी और नगरपारी का परिश्वत के कन्वेंशन सेंटर में होगी इस बैठक में केंदरी की सतरूर पार्टी में कई भड़े फैस्टि लिये जा सकते हैं बीजेपी के राश्ट्रिया ध्यक्ष जेपी नड़ा के कारे काल को विस्तार मिल सकता है साथ ही इसमें विधान सभा और लोगसभा चुनावों में पार्टी की रणनीती पर भी विचार विमर्ष किया जाएगा बीजेपी के राश्ट्रिया ध्यक्ष रूप में जेपी नड़ा का तीन साल का कारे कल इस महीने समाप्त हो रहा है वही 2024 के लोगसभा चुनाव तक पार्टी के नित्रच्व कर सकते हैं कारे करने की बैठे की शुरुआत एंडी एमसी कन्वेंशन सेंटर में शाम चार भजे दीप्रजुलित कर किया जाएगा आज और इसमें वतादे की नड़ा की अधिश्चिल संबोधित संबोधन होंगा दिल्ली के शकर पर इलाकों में वतादे की आग लगने की खबर से हरकम मजगिया है आग कैंट मुख्या लेके पांचवी मंजिर पर लगी है सूचना मिलते ही दमकल की छे गारिया मौके पर पहुँची और आग पर काबू पाने में जुड़ गई फायर ब्रिकर के मताबिक कैंट्स एंबुलेंस की बिल्डिंग के छट पर बता दे ही की जेनरेट रूम में आग लगनी की सूचना मिली थी जिस पर टीम मौके पर पहुँची और आग पर काबू पाने में सफलत हासिल की है फायर ब्रिकर की टीम मौके पर पहुँच गई थी वहीं स्थाने लोगों की भीर लफी जमा हो गई पांच मंजिला बिल्डिंग में आग कैसे लगी और इनमें कोई हतारत हुआ या नहीं हुआ इसे लेकर अभी कोई जानकारी सामने नहीं आई है जगत पिता सूर्य की आराधा और आस्था का महापर्व मकरसंक्रांती पर बतादे कि सीम योगिया दितनात ने ब्रह्मा मुरत में आस्था की खिचुडी चरहाई थी साथ ही बता देगी गोड़कनात मंदिर में मकरसंक्रांती के पर जाहा पर योगिया दितनात ने आस्था की खिचुडी चरहाई और साथ ही सीम ने खिचुडी चरहाने के बाद से दूर दराज के लाख हो के तादाते मंदिर पहुंचे शंधालों को दोरा बाबा को अपनी आस्था की खिचुडी चरधाने का शुरुवात किया इस दौरां सीम ने सभी प्रदेश वासियों को मकर संक्रांती के शुपकामना बधाया दी थी सीम ने कहा था कि मकर संक्रांती के पर्व जगत पिता सूर्य के प्रती आस्था का पर्व है शिव आफ्तारनी बाबा गुरु गौरकनाद सभी के करल्यान करे और हम सभी पर अपना शिर्वात बनाए रखे उन्होंने कहा है कि वैसे तो कल ही शद्धालू बाबा की खिच्डी चरहा रहे है और आज लाकों की संख्या में लोग बाबा को अपनी आस्था की खिच्डी च कराएंगे और आगे खबर राय बरली से है जहां पर बता दे कि उचाहार तहसिल प्रश्वासन द्वारा ग्राम सभाद धता में आवैतरी के से सुरक्ष्वित जमीन पर कबजा कर भूमाफियां द्वारा खेती की जा रही है जिसको लेकर तहसिल प्रश्वासन उचाहार जक हुआ है और साथी ग्राम सभाद धुता दलबल के साथ स्डीम उचाहार आशिश मिश्रक और तैसिलदार उचाहार अजे कुमार गुपता मौके पर पहुँचे हैं यहां उन्होंने सुरक्ष्वित जमीन को चुनहित कर लगभग 25 एकर जमीन कब्सा मुक्त करा कर ग्रा ग्राम व्यादग को सुपूत की गई है इसको आज खाली करवाय गया है और खाली कराकर ग्राम प्रधान को सुपूत गया है कि अपनी गौसाला बनाने की कारवाई करें इसी के बगल में ही एक प्रभू और छेदी यह सब परिवार हैं जो एससी है और इनकी जमीन पर वी रादे शाम में एक अबजा किया था उनक अन्तरास्ट्र हिंदू परिश्वत के अध्याख्ष प्रवीन-तोगरिया ज्वासी महानगर के दोरे पर है ज्वासी प्रवास के दोरान प्रवीन-तोगरिया समाजवधी डॉक्टर संधीब प्रवीन तोगडिया के संधीब सरावगी के कार्याले पहुचने के बाद संगर सेवा सिमिति के सदस्यों के साथ प्रवीन तोगडिया के विस्तार से वारता हुई है। ऐसे समाज सेवी पूर देश में नहीं देखा गया है लेकिन समाज सेवा के साथ धर्म की सेवा का कार्य संगर सेवा समिति अद्वित्य रूप से कर रहा है। पर भी जोर दिया जाना चाहिए। पर आना चाहिए कि आगे इस प्रकार की घटनाएं ना हों। अंख्याक हो जाएगा और यह देश आफगानिस्तान भी बन सकता है। जहांसे के पूच थाना च्छेत रखे अंतरगात एक दो महिने में बच्ची जो घर में सो रही थी वो अच्वानक रहसमें तरीके से गायब हो गई। जिसके काफिक खोचबिन परिजन द्वारा की गई है लेकिन कहीं कोई पता नहीं चल पाया है। अफिक खोचमिन को की गई है लेकिन कहीं कोई पता नहीं चल पाया है जिसके बाद से घर्टा की सूचना पुलिस थाना प्रभाडी को दी गई। कि सुभब 11 बच्ची गाइब हुई है जिसके बाद से देर शाम तक बच्ची का कोई पता नहीं चल पाए है वही घटना की सूचना पर बता देए कि मौट थाना पुलिस है एरच पुलिस, सहित पुलिस, छेतर अधिकारी और मौट और साथी फोरल सिक टीम जाच में जुटी हुई है बच्चे का सुराग लगाने सुराग का पता लगाने में लगातर प्रयास किया जा रहा है जासी जन्पद में ताना पुंच शेतर अंत्रगत जो पुंच का स्वा है वहां पे नई बस्ती महला में एक विक्ती नजरुदीन ने पुलिस को सूचना दिया कि उनका दो मेने का बच्ची गायब हो गई है पुष्टाच के लिए पुलिस टीम मौके पर पहुँच गई है और सीवो मोट दोरा अलगले टीम बना कर पुष्टाच किया गई इसे यह पता चल गया कि नजरुदीन का पत्नी अपने दो बच्चे को गर पेश ला रहे थी एक कमरे का मकान है और जो बड़े बच्चा है वो एक साल का बेटा है दूसरा जो बच्ची है वो दो महीने का है उतरप्रतेश के वारबंकी जिले में माफियाओं के खिलाफ लगातार कारवाई जारी है जिसके चलते उनमें हर कम समझा हुआ है यसी करम में इबफिर सी जिला प्रश्वास्तन ने बड़ी कारवाई करते हुए लगबख 2000 बीगे की जमीन को दबोच कर बता दे की दबंग का कबजा था जरा प्रश्वास्तन की यह पूरी कारवाई बारबंकी तहसील के राम सनही घाट छेतर के बसंदपूर गाउं में चल रही है इसमें जहां लगबख 2000 बीगे पटेदारों संक्रमनिये भूमी धरों और साथ ही ग्राम समाज की जमीन पर गाउं के दबंगों न क्रम में डियम अभिनाश कुमार ने इस जमीन को कबजा मुक्त करवाने के लिए अभियाद जुनाया इस जमीन को अब माफियाओं के चंगु से पूरी तरह से मुक्त करवा लिया गया है अब अब अधिकरमन को लेके मूल प्रकरण अवयद अधिकरमन को लेकर है और इसमें गाउं के ही एक दबंग विक्ती द्वारा कुछ लोगों को मिला के पटेदारों की जमीन संक्गभणी भूमदरों की जमीन और ग्रामसमा की जमीन तीनों जमीनों को जुए अबंगई क कि देश के क्रम में हम लोग आतरवाई तो द्हान ग्राम बंचाहत बस्वनपूत पस्तारा करीब एक हजार वीजे से उपर-उपर हमारी जीएस की जमीन ग्राम से माशती जिसको यहां के ठाकों साहब जीत बकत सें जोगिंडर सें बेर बहादूर सें अखन परता सें कुछ लोग से प्रसासन द्वारा कब्जा मुक्त कराया जा चुका है और करवाया जा लगभग कितनी आबादी वाला यह पूरा इलाका है और कब से यह जो जमीने थी इन लोगों के द्वारा कब्जा करी हुई थी मानी मुक्ति मंतरी जी के नर्देश हैं कि जो पट्टा धारक हैं उन लोगों को उनकी भूमी अवश्य रुप से दलाई जाए तो ऐसे एक प्रक्रण हम लोगों के सामने आया थी जिसमें राम सने गाड तैसील में लगभग 195 एक्टेर भूमी ग्राम बसंद पुरा करें और जिक्ते भी कब्जेदा रखें उनको कब्जा दिलाएड है और मुझे पूरी उम्मीद है जो मानी मुक्ति मंतरी के नर्देश है उसके कम में हम दो समझ पट्टेरियों को उनका हग बने प्रदेश की मुख्या योगी अधितनात प्रदेश की अवैद खनन रोकने के प्रती गंभीर है प्रतेग जन्पत के जलाधिकारियों को साफ़्तौर प्रदेश दिये गये है कि DF भी अवैद खनन देता नसर आ रहा है ऐसा एक ताजा मामला नलिदपुर के थाना जाकलोन अंतरगत जहां पाया गया है यहां पर ग्राम सभा की भूमी में अवैद खनन किया जा रहा है सूचला मिलते ही प्रधान का भाई अवैद खनन रोक ने पहुचा लेकिन वहां पर अवैद खनन करताओ से विवाद हो गया और विवाद होने के बाद मोटर साइकल से प्रधान का भाई और उसके साथी वहां आ गया इसी पीच अवैद खनन करताओं ने टाटा सफारी कार से ही पीछा किया और पीछे से टक्कर मार दी जिससे बाइक सवार प्रधान का भाई और उसका साथी लेकिन इसके बाद भी गाहों वालों में बॉडी को ले जाकर रोड पर रख दिया गया और जाम लगा दिया गया और न्याए की मांग करते वे नजर आये हैं थाना जाकलौन में ग्राम दॉर्रा में एक सफारी द्वारा एक्सिडेंट हुआ है इसमें दो मोटर साइकल्स हमार वेक्तियों को चोटे आई उसमें एक वेक्ति को मद्गोसित कर लिया गया दूस्ते वेक्ति का उपचार चल रहा है कार ड्राइवर को अरेश्ट कर लिया गया है और इसको जेर बेज़ा जा रहा है इसमें मुकदमा सुसंग कर दाराओं में पंजिकरत किया जा रहा है सभी पहलों से इसमें इन्वेस्टिकेशन जा रही है और लॉइन ओडर नी कोई समस्या नहीं है परिवार जनों से बातसीत हो गई है सियो और एडिस्टनलस्पी मौके पर है सरकार गौशालाओं पर लाखो रुपए पानी की तरह बहार ही है ताकि कि सानों को किसी तरह की परेशानी नहीं हो और नहीं बेजुबान जानवरों को हो लेकिन सरकार लाख कोशिश के बाब जूद भी जमीनी हत्तिकत कुछ और ही बया करती है सीतापोर तैसिल मिश्रिक की ग्राम पंचायत बता दे की दधाना मौ के अवारा पश्वो से ग्रामीन इसकदर परेशान हो चुके है की 24 घंटे अपने खेतों में रहने को मजबूर है किसान अपने फस्वो को बचाय रखने के लिए सकराके की ठंड में खेतों में डेरा जमाय बैठे हैं किसान उने बताया कि प्रशासुद द्वारा आवारा पश्वो के लिए कोई ठोस कदम नहीं उठाया गया है इसके कारण हम लोगों को दिन रात खेतों में ही रुकना पड़ता है आवारा पश्वो को इतना बड़ा आतंक है कि जिधर भी निकलते हैं उधर ही इलाका फस्वो को नस्ट करते वे नजर आते हैं कई बार पश्वो के लिए कोई ठोस कदम नहीं उठाया गया है और साथ ही हम लोग करज लेकर अपने फस्वो को बोते हैं पानी लगाते हैं और जब तयार हो जाता है फस्वो तो आवारा पश्वो इसे खा लेते हैं जब इस मामले पर अउप जलाधिकारी मिश्रिक से बात की गई तो उन्होंने बताया कि श्रिकायत मिली थी मैंने तैसिलदार और बता दे की तैसिलदार को इस मामले को लेकर कारवाई करने की बात कही है अब खबर गाजिपूर से है जहां पर पोलिस ने बड़ा खुलासा करते हुए नकली नोट बनाकर बेचने वाले गिरों का पर दावाश किया है इस गिरों का मास्टर माइंड सुरेश रजट अपनी साथी के साथ फरार हो गया लेकि श्वातिर किस्म के आधादर जन तसकरों को पोलिस ने गिरफतार कर लिया है पोलिस ने इनके गिरफ से 500 रुपए के 3,79,200 रुपए के 1 और 100 रुपए के 261 नकली नोट और साथी बता दे कि नकली नोट बनाने का प्रिंटर भी बरामत किया है और साथी बता दे नकली नोट बनाने में इस्तमाल किये जाने वाले पेपर और एक नोट पर चिपकाने वाले चमकीले, हरी पटी और तीन अद बाइक भी परामत किये है आज हमारी साथ सर्विलेंस टीम और कोतवाली गाजीपूर टीम ने बहुत उतकरस्ट कार किया है पिछले दिनों काफी शिकायत प्रामत हो रहे थी कि नकली नोटों का प्रिचलन चलना है इस पर हमारी टीम है काम कर रही थी कल ये जानकारी मिली थी कि शहर गाजीपूर में ही कुछ लोग नगली नोट बनाने का और उन्हें सर्कुलेट करने का काम कर रहे हैं इस सूचना पे संयोग टीम दोरा हमारे छेत्रादिकारी नगर गौरव कुमार के नित्युत में ये ओपरेशन चला इस पूरे ओपरेशन में छे अपरादी गरपतार हुए हैं और जो नोट बना भी रहे थे और कुछ हिनी के साथी सर्कुलेट बजार में चलाने का प्रयास भी कर रहे थे इनके पास दो लाक आठ दस अजार आठ सो रुपे के नौट बरामद हुए हैं जो प्रिथम देस्टिया फेक करेंसी यूपे के कासगंज में नर्मानधीन दिवार गिरने से एक ही परिवार के चौड लोग मलवे में दब गए हैं जिसमें दो सगी बहन और एक भाई सही तीन लोगों के दर्गनाक मौत हो गई है गटना में गंभीर रूप से घायल पिता की भी हालत गंभीर बताई जा रही है दरसल मामला कासगंज के पटियाली छेतर के ग्राम नविलपूर का है जहां नर्मानधीस दिवार भरभरा कर गिर गई और इसमें एक नाबालिक बच्ची की मौत हो गई है वही मृतका के पेंद्र ने रास्ते में ही दम तोर दिया वही घायल बहन की इलाज की दौरान मौत हो गई है और एक ही परिवार में हुई तीन मौतों से कोहरा मचा हुआ इस घटना के सूचना मिलते ही घटना स्थल पर निरक्षन करने के लिए पहुंचे प्रभारी तैसिलदार पटिया अर्विल्द गौतम ने घटना में तीन मौतों की पोस्टी की है आज जैसा कि आपका वकत है कि यहां पर जोगराज सिंग पुक्त्र बहुरन सिंग की एक दीवार गिलने के कारण उनी के परिवार के शदस थे राम लड़े थे तो उनी के तीन बच्चों की अभी मृत्ति की हमें सूचना मिली है तो इसमें कितने लोगों इसार मृत्ति जैसे चेंगे बता दे कि शराबी पती ने हवानियत की हद अपार कर दी गर्वती पतनी की बंधख बनाकर पिटाई करते हुए सामने आया है ब यह मामला जहाँ पर बता दे कि यह दर्द से करहाती हुए गर्वती पतनी को बाई के पीछे बाद कर घंसीटा भी गया है बाई बांद कर घंसीटे हुए माई के तक पती ले जाता हुए नजर आया पती की इस हैवानियत से जो गर्वती महिला है उसकी हालत काफी बिगर गई आरन फाने में उससे उप्चार के लिए अस्पतार ले जाया गया है और इस दोरान फुलिस ने आरोपी पती को गर्वतार कर लिया है थाना घंचाई जन्बत पिलिभीत के अंतरगत एक बिगती राम उपाल ने अपनी पतनी को रसी से बहांकर अपनी मोटर साइकर ने कीशे खीचा जिससे वो काफी घायल हो गई इस संबन्द में उसके बिगत 307 का अभय पंजित किया गया उसको ततकाल रवतार किया गया उसको जिर बिगा गया है पुरिता को पचार के लिए जलाच चकर साले बिगा गया है उसकी आवधर वीस्तिर है अभय जिरू निरुद है उनाव में मगरमच दिखने से श्रद्धालू में हरकम बच गया श्रद्धालू और मकर संगरांती के पर पर गंगा स्नान करने गाये थे और यही बकसर घाट पर गंगा नदी में मगरमच दिखा है जिसमें श्रद्धालू में हरकम बच गया वही बतादे कि मगरमच का वीडियो बनाया गया है जिसमें बाद या वीडियो सोचल मीडिया पर जम कर वाइरल हो रहा है वह उन्नाओं में टेज रफ्तार का कहर देखने को मिला है जहां टेज रफ्तार डंपर और ट्रक में भीशन टककर हो गई अनियंतरे डंपर ड्रक के पीछे से जोरदा टककर मार दिवा यहां से में डंपर च्वाला कॉर्ट पाड़ी च्वाला गंभीर रूप से घायल हो गया है गटना की सूचनाप में पहुंची पुलिस ने रेस्क्यू कर दोनों को बहार निकाला साथ ही गंभीर हालत में दोनों को जल अस्पतार में भरती कराया गया श्रादिस समारो तो आपने खूब देखे होंगे लेकिन लिगर में एक आनोगी श्रादिस समारो होने का मामला सामने आये है क्योंकि श्रादिव समारों में पता दे कि टॉमी दुलहा बना है और जेरी जो है वो दुलहन बनी है पता दे कि आपको बता दे कि टॉमी और जेरी कोई इंसान नहीं बलकि कुत्ता और कुत्या है और इस श्वादी समारों में टॉमी और साथी टॉम एंजेरी के बता दे की पालनाहर घराती और बरसाती बने हुए है साथी बता दे की बकाइदा बारात जड़कर ढोल नगारों के साथ ये श्वादी करवाई गई है जिसमें लोग भी काफी थिरक्त भी नजर आए चले फिलाल इस बुलेटिन में इतना ही न्यूज वल्वें इंडिया पर खबरों का सिलसला लगाता रहेगा जारी नमस्कार